नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पूजा और आप देख रहे हैं महाराष्ट्र फाइल्स। इस खास शो में हम बात करेंगे महाराष्ट्र की बड़ी खबरों पर, लेकिन सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। Raj Thackeray को मिली जान से मारने की धमकी पर मनसे की चेतावनी, कहा उन्हें कुछ हुआ तो जलेगा पूरा महाराष्ट्र। पीठ में खंजर घोंपने के नाना साहब पटोले के बयान पर डिप्टी सीएम ajit pawar का पलटवार, कहा उनका बयान हास्यास्पद। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह से बात करेंगे सीएम Uddhav Thackeray, ओबीसी आरक्षण पर होगी चर्चा। केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले का अटपटा बयान, दुनिया में सबसे पहले आया था बौद्ध धर्म, फिर हिंदू, मुस्लिम और दूसरे धर्म अस्तित्व में आए। पुणे में दंपति ने दो साल तक 11 साल के मासूम को 22 कुत्तों के साथ कमरे में रखा बंद, नाबालिग करने लगा कुत्तों जैसा व्यवहार, माता-पिता पर केस दर्ज। हेडलाइंस के बाद अब रुख खबरों का कर लेते हैं। हमारी पहली खबर Maharashtra Navnirman Sena प्रमुख Raj Thackeray से जुड़ी हुई है। दरअसल Raj Thackeray को जान से मारने की धमकी मिली थी, जिस पर मनसे के नेता Bala Nandgaonkar ने महाराष्ट्र के गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल से बुधवार को मुलाकात की और इस संबंध में कार्रवाई करने की मांग की है। इसके बाद नंदगांवकर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि Raj Thackeray के कार्यालय को एक पत्र मिला जो हिंदी में लिखा है और इसमें उर्दू के कुछ शब्द भी शामिल हैं। इस पत्र में ठाकरे की इस चेतावनी का जिक्र किया गया कि यदि अजान के लिए लाउडस्पीकर का इस्तेमाल जारी रखा गया तो मस्जिदों के सामने हनुमान चालीसा बजाई जाएगी। नंदगांवकर ने कहा कि गृह मंत्री ने कहा है कि वो पुलिस आयुक्त से बात करेंगे और वो आवश्यक कदम जरूर उठाएंगे, लेकिन यदि Raj Thackeray को तनिक भी नुकसान पहुंचा तो महाराष्ट्र जलेगा। राज्य सरकार को इस बात का संज्ञान लेना चाहिए। नंदगांवकर ने इस पत्र के मद्देनजर Mumbai पुलिस आयुक्त संजय पांडे से मंगलवार को मुलाकात की थी और कहा कि वो मनसे प्रमुख और उनके परिवार को सुरक्षा मुहैया कराए जाने की मांग करते रहे हैं, लेकिन राज्य सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को इसका संज्ञान लेना चाहिए। वहीं इस मामले में काला चौकी थाने में आईपीसी की धारा 507 के तहत अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ एक गैर संज्ञेय अपराध दर्ज किया गया। उन्होंने कहा कि पुलिस मामले की जांच कर रही है। एक तरफ जहां मनसे नेता ने Raj Thackeray को कुछ भी होने पर महाराष्ट्र जलाने की चेतावनी दी है, तो वहीं दूसरी तरफ अघाड़ी दल की दरारें फिर सामने आई है। स्थानीय चुनाव को लेकर congress और एनसीपी के बीच जारी तनातनी बड़ी होती जा रही है। राज्य के उप मुख्यमंत्री ajit pawar ने गुरुवार को congress प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले की तरफ से की गई टिप्पणी का जवाब दिया है। आपको बता दें कि पटोले ने बुधवार को कहा था कि राष्ट्रवादी congress पार्टी के लोग हाथ मिलाकर हमारे कार्यकर्ताओं में पैठ बनाने का प्रयास कर रहे हैं। ये पीठ में छुरा घोंपने जैसा है। हम उनसे जल्द जवाब मांगेंगे, जिस पर ajit pawar ने इसका जवाब देते हुए कहा कि नाना पटोले का ये बयान हास्यास्पद है। हम कभी भी पीठ में खंजर या तलवार घोंपने वाली भाषा का इस्तेमाल नहीं करते हैं। ajit pawar ने कहा कि नाना पटोले पहले congress में थे, फिर वो bjp में शामिल हो गए और फिर वहां कुछ दिन रहने के बाद congress में लौट आए हैं। हमें उनके राजनीतिक परिवर्तन के इतिहास को भी देखना चाहिए। वो यहीं नहीं रुके। पवार ने आगे कहा कि सुर्खियां बटोरने के लिए खंजर घोंपने वाली बात अच्छी है, लेकिन तीनों दल मिलकर काम कर रहे हैं। राज्य स्तर के फैसले राज्य के नेताओं द्वारा लिए जा रहे हैं, जिला स्तर पर अलग-अलग चीजें हो रही हैं। हम इसे बहुत अधिक महत्व नहीं देना चाहते। जिम्मेदार नेताओं को जिम्मेदारी से बोलना चाहिए। तो एक तरफ जहां निकाय चुनाव को लेकर अघाड़ी दल की दरारें दिखनी शुरू हो गई है, तो वहीं इस निकाय चुनाव को लेकर सीएम Uddhav Thackeray जल्द ही मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से बातचीत कर चुनाव पर चर्चा कर सकते हैं। अब आपके मन में सवाल होगा कि दोनों राज्य अलग-अलग है, फिर निकाय पर चर्चा का विषय कहां से आया? तो चलिए हम आपको ये पूरा मांजरा समझाते हैं। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने ओबीसी कोटे के बिना स्थायी निकाय चुनाव कराने का आदेश दिया है, जिसके तहत महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में चुनाव होने हैं। जिसके बाद बुधवार को महाराष्ट्र राज्य मंत्रिमंडल में ये निर्णय लिया गया कि मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान से रास्ता निकालने के लिए बात करेंगे। महाराष्ट्र के लिए इसी तरह का आदेश देने के लिए कुछ दिनों बाद सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को चिंता व्यक्त की थी कि मध्य प्रदेश में तेईस हजार से अधिक स्थानीय निकाय दो साल से अधिक समय से निर्वाचित प्रतिनिधियों के बिना काम कर रहे हैं और राज्य चुनाव आयोग को दो हफ्ते के भीतर चुनाव को अधिसूचना करने का निर्देश दिया था। सरकार के सूत्रों ने बताया कि ओबीसी कोटे का मुद्दा मंत्रियों ने कैबिनेट बैठक में उठाया था। चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के मामले में इसी तरह के आदेश दिए हैं, इसीलिए हमने सीएम से मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से बात करने का आग्रह किया। सूत्रों ने कहा कि जिन विकल्पों पर विचार किया जा सकता है उनमें से एक सुप्रीम कोर्ट के समक्ष एक समीक्षा याचिका दायर करना है, लेकिन ऐसा निर्णय शिवराज सिंह चौहान के साथ चर्चा के बाद ही लिया जा सकता है। मंत्री ने कहा कि कैबिनेट ने महाराष्ट्र राज्य चुनाव आयोग द्वारा सुप्रीम कोर्ट में दायर हलफनामे पर भी नाराजगी और चिंता व्यक्त की। वहीं एसईसी ने अपने हलफनामे में चुनावी कार्यक्रम का जिक्र करते हुए कहा कि वो सितंबर और अक्टूबर में चुनाव कराएगा। हलफनामे में यह भी उल्लेख किया गया है कि एसईसी जुलाई में स्थानीय निकायों की आरक्षण लॉटरी आयोजित करेगा, लेकिन ओबीसी का उल्लेख नहीं किया। हलफनामे में इन बातों का जिक्र करने की जरूरत नहीं थी, ये अनावश्यक था। ईसीसी हमारे साथ सहयोग नहीं कर रहा।
महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर विवाद के बाद देश भर में हिंदू वर्सेस मुसलमान की लड़ाई शुरू हो रही है। इसी कड़ी में अक्सर अपने बयानों को लेकर चर्चा में रहने वाले केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले ने एक और विवादित बयान दे डाला। नासिक में कार्यक्रम में बोलते हुए उन्होंने कहा कि ढाई हजार साल पहले हर कोई बौद्ध था। उन्होंने दावा किया है कि इस समय जो देश में ब्राह्मण, क्षत्रिय, मुस्लिम और शूद्र है, वो सभी बौद्ध हैं। बौद्ध धर्म पहले दुनिया में आया, फिर हिंदू धर्म, फिर सभी धर्म मुसलमानों द्वारा बनाए गए। बौद्ध धर्म सबसे पुराना धर्म है। उन्होंने दावा किया है कि मुस्लिम धर्म की उत्पत्ति भी हिंदू धर्म से ही हुई है। वहीं इस दौरान उन्होंने Raj Thackeray की आलोचना की। उन्होंने Raj Thackeray की आलोचना करते हुए कहा कि कुछ लोग विवाद पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। Raj Thackeray द्वारा निभाई गई भूमिका सही नहीं है। Raj Thackeray ने भगवा शॉल पहन रखी है। ये अच्छी बात है क्योंकि भगवा शांति का प्रतीक है और गौतम बुद्ध के समय में भी बौद्ध भिक्षुओं के कपड़ों का रंग केसरिया था, तो कौन भगवा नहीं है। इस दौरान जहां उन्होंने उद्धव सरकार पर जमकर हमला बोला, तो वहीं राणा दंपति के साथ अन्याय करने का भी सरकार पर आरोप लगाया। अब बात आखिरी खबर की कर लेते हैं। माता पिता अपने बच्चों को अपनी जान से ज्यादा संभाल कर रखते हैं। अगर वो बच्चे छोटे हो तो खासकर उनका ज्यादा ख्याल रखते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सुना है कि किसी माँ बाप ने अपने जिगर के टुकड़े को कुत्तों के साथ कमरे में बंद कर दिया, वो भी पूरे दो साल तक? नहीं ना। तो ऐसी ही एक खबर पुणे के कोंढवा इलाके में एक दंपति ने ग्यारह साल के बेटे को बाईस कुत्तों के साथ पिछले दो साल से कैद करके रखा था। हालांकि माता पिता अक्सर उससे मिलने आया करते थे। पड़ोसियों की शिकायत पर पुलिस ने फ्लैट पर दबिश दी और बच्चे को बेजुबानों के साथ मुक्त कराया। बुधवार देर रात इस मामले में कार्रवाई करते हुए पुलिस ने आरोपी माता पिता को गिरफ्तार कर लिया है। पुणे पुलिस के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक सरदार पाटिल ने बताया कि आरोपी दंपति खाना देने के लिए घर में आते थे और फिर कुछ देर वहां रहने के बाद वापस चले जाते थे। कृष्णाई बिल्डिंग के रहने वाले कुछ लोगों ने घर में कैद बच्चे को खिड़की पर खड़े होकर अजीब हरकत करते हुए देखा। इसके बाद चाइल्ड लाइन की अनुराधा सहस्त्रबुद्धे को फोन करके इसकी जानकारी दी। ये बच्चा आमतौर पर बालकनी या खिड़की पर बैठा रहता था। घर में से दिन भर कुत्तों के भौंकने की आवाज आती थी। पिछले एक हफ्ते से घर से दुर्गंध आ रही थी, जिसके बाद पड़ोसियों ने परेशान होकर शिकायत की। शिकायत के बाद पुलिस हरकत में आई और चाइल्ड लाइन की मदद से कृष्णाई बिल्डिंग के फ्लैट में छापा मारकर बच्चे को निकाला। बाद में उसे चाइल्ड वेलफेयर सेंटर के जरिए बाल सुधार गृह में भेज दिया गया। वहीं माता-पिता पर जुवेनाइल जस्टिस एक्ट धारा तेईस और अट्ठाईस के तहत मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। इस मामले का सबसे दर्दनाक पहलू ये है कि बच्चे को एक बेडरूम वाले घर में बाईस कुत्तों के साथ रहने को मजबूर होना पड़ा। जांच में सामने आया है कि आरोपी दंपति को कुत्ते पालने का शौक था। वो घर में अक्सर कुत्ते लाते थे और उन्हीं के साथ रहने से बच्चे में भी वैसे ही लक्षण आ गए। पड़ोसियों ने पुलिस को बताया कि बच्चा खिड़की में बैठकर कुत्ते जैसी हरकत करता था।
तो ये थी महाराष्ट्र से जुड़ी पांच बड़ी खबरें। महाराष्ट्र फाइल शो में आज के लिए बस इतना ही। कल हम आपसे कुछ और नई खबरों के साथ मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।